कैसे हैं दोस्तों आप सब, आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है आपका अपने ही चैनल King Fantasy Tips में। इस वीडियो में मैं आपको Pakistan vs hong kong के बीच जो एशिया कप का छठा मुकाबला होने को है उसको मैं कवर करूंगा और साथ ही साथ आपको मैं इसमें dream11 team, कुछ इन्फॉर्मेशन और कुछ स्टैट्स आपको इस, इस वीडियो में देने वाला हूँ। जो कि ये मुकाबला खेला जाएगा दो सितंबर यानी आज को ये मुकाबला खेला जाएगा शाम सात बज के तीस मिनट में मुकाबला होने को है। वेन्यू रहने वाली है शारजाह क्रिकेट स्टेडियम, शारजाह में मुकाबला होने को है। जो कि इस वीडियो को शुरू से अंत तक देखिएगा और आप इस वीडियो में अगर इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दीजिए और साथ ही साथ अपने दोस्तों के पास भी शेयर कर दीजिएगा अगर वीडियो अगर आपको लास्ट में अच्छा लगेगा तो, क्योंकि इस वीडियो में बहुत ज़्यादा मेहनत लगी है तो इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाना बिल्कुल ना भूलिएगा। चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं और स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो और आपको बताने की कोशिश करते हैं कि हम लोग Pakistan vs hong kong के बीच जो मुकाबला है इसमें हम लोग किस तरीके से मतलब जीत सकते हैं। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहली बात पिच रिपोर्ट के बारे में हम लोग करें तो पिच रिपोर्ट इस मैच के जो कि इजी ट्रैक तो नहीं है बैटिंग के लिए, लेकिन आपको मैं बता दूं यहाँ पे ज़्यादा बहुत ज़्यादा स्लो नहीं है, थोड़ा सा स्लो है, लेकिन आप यहाँ पे डिफ़िकल्ट शॉट थोड़ा सा स्टार्ट में दिक्कत हो सकती है, लेकिन थोड़ा सा धीरे धीरे जब टाइम बीत जाता है पिच पे तो इस पे रन्स अच्छे तरीके से आते हैं। क्योंकि कल आपने देखा कि पहले बैटिंग करते हुए एक सौ मतलब अस्सी प्लस यहाँ पे एक सौ तिरासी रन बनाए जो कि बांग्लादेश ने, और चेज किया श्रीलंका ने एक सौ तिरासी रन सामने से, मतलब कि इतना अच्छा तरीके से श्रीलंका ने कल बैटिंग की कि सब लोगों को इम्प्रेस किया, क्योंकि आप समझ सकते हैं उसने किस तरीके से बैटिंग करके इम्प्रेस किया था। आप देख सकते हैं फास्ट बॉलर्स यहाँ पे थोड़ा सा ज़्यादा हैंडी इसलिए होने, जो फास्ट बॉलर स्लो मतलब हर बॉल पे चेंजिंग करते हैं, स्लो डालते हैं, उन्हें उसके यहाँ उन्हें यहाँ पे ज़्यादा हेल्प मिलेगी और स्पिनर्स को थोड़ा सा ज़्यादा हेल्प मिलने को है। मतलब स्पिनर्स और स्लो बॉल जो करते हैं फास्टर्स में जो होते हैं, जो स्लो कभी कभी डालते हैं, हर्षल पटेल टाइप के बॉलर यहाँ पे बहुत ज़्यादा प्रोग्रेस करने वाले हैं। यहाँ से एक सौ साठ की बात करें तो यहाँ पे एक सौ साठ अगर पहले एक सौ साठ प्लस पहले बैटिंग करते हुए बनाते हैं तो यहाँ पे थोड़ा सा मतलब कि एक सम्मानजनक स्कोर हो सकता है, उसको चेज करने में थोड़ी कठिनाई आ सकती है, लेकिन ऐसा भी नहीं है कि चेज भी नहीं हो सकता। और इस पिच पे जो भी टॉस जीतता है वो सबसे पहले बैटिंग लेने की कोशिश नहीं करता है, चेज करने की कोशिश करता है, इसलिए सबसे पहले टॉस जीत के बॉलिंग लेना पसंद करते हैं। अब बात करते हैं टी ट्वेंटी स्टैट्स के बारे में, तो छब्बीस मैचेस टोटल यहाँ पे खेले गए हैं, जिसमें से पंद्रह मैचेस पहले बैटिंग करते हुए जीते गए हैं और दस मैचेज चेज करके जीते गए। तो फिर भी मैं आपको बता दूं कि यहाँ पे यहाँ पे आपको चेज के चांसेस ज़्यादा नहीं नज़र आएंगे, लेकिन फिर भी यहाँ पे जो टॉस जीतेगा वो सबसे पहले बॉलिंग लेना पसंद करता है, क्योंकि आजकल का चेज करना ट्रेंड बन चुका है और ट्रेंड के साथ ही थोड़ा जाना सब पसंद करते हैं। और एवरेज स्कोर की बात करें तो एक सौ पचास एवरेज स्कोर, एवरेज स्कोर कम नहीं है, इस पिच पे रन्स जा सकते हैं। इसका डायमेंशन छोटा है, कहने का मतलब जो फील्ड यहाँ पे ये सब जो होता है लंबाई छोटा है तो इस पे रन्स जा सकता है, ऐसा नहीं है कि रन्स नहीं जाएगा। लेकिन यहाँ पे देख सकते हैं हाईएस्ट स्कोर दो सौ पंद्रह लोएस्ट स्कोर टोटल आप देख सकते हैं। स्कोरिंग पैटर्न की जहाँ तक बात रही तो टोटल मैचेज छब्बीस खेले गए हैं, उसमें से चौदह बार एक सौ पचास के नीचे गया है। उसके बाद आप देख सकते हैं कि नाइन्टी परसेंट आप उसके ऊपर एक सौ पचास से एक सौ सत्तर के बीच में पाँच बार, एक सौ सत्तर से एक सौ नब्बे के बीच में पाँच बार और एक सौ नब्बे के ऊपर दो बार। कहने का मतलब यहाँ पे ज़्यादातर चांसेस है कि आपको अगर पहले पाकिस्तान बैटिंग करती है तो वन नाइन्टी प्लस भी जा सकती है और वन सेवेंटी से वन सेवेंटी से तो ऊपर जाना दो सौ परसेंट तय है कि हाँ वन सेवेंटी से ऊपर जाएगी। और यहाँ से हांगकांग बैटिंग करेगी तो यहाँ पे उम्मीद है कि एक सौ पचास तक टच करने की कोशिश करेगी, क्योंकि इनके पास भी बैट्समैन और बॉलर्स की कमी नहीं है, बहुत ही अच्छे अच्छे बैट्समैन इनके पास अवेलेबल हैं, तो इसलिए एक सौ पचास और एक सौ सत्तर के बीच में टच करने की कोशिश करेगी। जो कि आप टी ट्वेंटी डोमेस्टिक जो कि I P L से सब इस पिच पे I P L ये सब हुए हैं उसके स्टैट्स आप देखेंगे तो छियासठ मैचेस टोटल खेले गए हैं, बाईस मैचेस पहले बैटिंग करते हुए जीते गए हैं, तैंतालीस मैचेस चेज करते हुए जीते गए हैं। मतलब यहाँ पे कहने का मतलब कि आपको इसको देख देख के नजर आएगा कि अस्सी परसेंट मैच चेज करते हुए जीते जीते गए हैं। तो यहाँ पे नाइन्टी मतलब कि ये चांसेस रहते हैं कि चेज करके आप मैच को आसानी से जीत सकते हैं। जैसे टाई एक मैचेज हुआ और एवरेज स्कोर इस पिच का वन फिफ्टी फाइव करने का मतलब एक सौ पचपन एवरेज स्कोर है। हाईएस्ट स्कोर की बात करें तो दो सौ अट्ठाईस लोएस्ट स्कोर इस्लामाबाद का, जो कि पी एस एल में मुकाबला इस पर खेला जाता है। अब बात करते हैं स्कोरिंग पैटर्न के बारे में, तो एक सौ पचास के नीचे तैंतीस बार जा चुका है और एक सौ पचास से एक सौ सत्तर के बीच में दस बार जा चुका है और एक सौ सत्तर से एक सौ नब्बे के बीच में तेरह बार जा चुका है और एक सौ नब्बे के ऊपर दस बार जा चुका है। कहने का मतलब कि जो डोमेस्टिक मैचेस होते हैं उसमें ज़्यादा प्रेशर, बहुत ज़्यादा मतलब कि बहुत सजी धजी टीम रहती है, उनके पास ज़्यादा मैच रहता है, ज़्यादा प्रेशर नहीं रहता है। और इसमें सिर्फ एक ही दो मैच रहता है, उसमें भी जीतना रहता है, इसलिए सब लोग रिस्क लेना नहीं चाहते हैं, इसलिए वहाँ पे इसमें जो कि डोमेस्टिक मैचेस में ज़्यादा रन्स लग जाते हैं। अब बात करेंगे प्रोबेबल प्लेइंग इलेवन पाकिस्तान की तरफ से, तो पाकिस्तान की तरफ से जो कि टॉप थ्री प्लेयर है, इसमें तो कोई मतलब कि दो राय नहीं है कि आप इन्हें में से इनमें से किसी एक को छोड़ कर भी जा सकते हैं। देखिए जहाँ तक बात रही कि फ़खर जमान क्या थोड़ा सा फॉर्म भी ख़राब चल रहा है और टी ट्वेंटी में कुछ अच्छा नहीं कर पाते हैं, लेकिन जहाँ तक बात रही फ़खर जमान की, तो फ़खर जमान इस मैच के लिए आपको इस मैच में इनको चुनना बेहद ही इंपॉर्टेंट है, क्योंकि अगर टॉप मारें मतलब रन्स अगर ज़्यादा स्कोर करेंगे, मान लीजिए अगर पहले बैटिंग करती है हांगकांग तो एक सौ तीस चालीस बनाती है, तो इन्हीं तीनों लोगों को मारना है, मतलब कि ओपनर बल्लेबाज मतलब टॉप ऑर्डर के तीन चार लोग ही मारेंगे रन्स और एक सौ तीस एक सौ चालीस बना देंगे। अगर पहले बैटिंग करती है हांगकांग तो, और पहले नहीं भी करती है तो रन्स बहुत ही ज़्यादा की मात्रा में मतलब कि एक सौ नब्बे प्लस का टारगेट करेगी तो टॉप टॉप के ही बल्लेबाज काम आएंगे, इसलिए इन तीनों को लेना बहुत इंपॉर्टेंट है। बाबर आजम तो यहाँ पे विश्व के मतलब कि टॉप बल्लेबाज में से एक जो कि सबसे नंबर वन पे चल रहे हैं, और यहाँ से पिछले मुकाबले में भले ही मतलब कि इन, इन्होंने मतलब रन्स नहीं बनाए, लेकिन फिर भी इन्हें पिक करके जाना बहुत इंपॉर्टेंट है। और उसके बाद मोहम्मद रिजवान, देखिए मैं बता दूं फ़खर जमान को सब लोग नहीं लेना पसंद करेंगे क्योंकि इनका कम से कम 10 से 20 परसेंट इनका सिलेक्शन परसेंटेज होगा। आप इन्हें कैप्टन वाइस कैप्टन भी एक जेल ग्रैंड लीग की टीम्स में आप रिस्क ले सकते हैं क्योंकि फ़खर जमान इस मैच के लिए अच्छा परफॉर्मेंस करने के लिए हैं और इस मैच में अच्छा परफॉर्मेंस कर सकते हैं, ये मेरा उम्मीद है। और देखिए क्या क्या होता है। और जहाँ तक बात रही तो इख्तियार अहमद, खुशदिल शाह, आसिफ अली, शादाब खान, मोहम्मद नवाज, मतलब कि इन्होंने इतने इतने मतलब लोगों ने इतना परफॉर्मेंस किया है। लेकिन जहाँ तक बात रही हमें पिक करने की, तो इस मैच के लिए हम लोग पिक करने वाले एक बॉलर्स में आते हैं। बॉलर्स में यहाँ से अगर यहाँ से मोहम्मद हसनैन खेलते हैं तो हसनैन के साथ जाएंगे, अगर यहाँ से हरीश रऊफ खेलते हैं तो हरीश रऊफ के साथ जाने वाले हैं। अगर मतलब इन दोनों में से कोई नहीं खेलते हैं तो शाहनवाज मोहम्मद नवाज के साथ हम लोग जाएंगे, जो कि इस पिछले मुकाबले में इन्होंने 3 विकेटें भी निकाला था। अब बात करेंगे, लेकिन हम हम लोगों ने 3 जो कि बैट्समैन पिक कर लिया, बाबर आजम, मोहम्मद रिजवान, फ़खर जमान। अब उसके बाद हमें एक मतलब कि एक और ऑलराउंडर्स के साथ जाना पसंद करेंगे क्योंकि ऑलराउंडर्स यहाँ से बहुत ही हैंडी होने वाला है। तो इस मैच के लिए ऑलराउंडर्स मेरे हिसाब से अगर जो इसमें से ज़्यादा बॉलिंग मतलब ज़्यादा ओवर्स डालेंगे और ऊपर बॉलिंग करने आएंगे तो उन्हें हम लेकर जाएंगे, क्योंकि यहाँ से हो सकते हैं शादाब खान हमारे हमारे टीम में हो सकते हैं, या फिर यहाँ से जो कि हरीश रऊफ और उसके बाद मोहम्मद हसनैन, इन दोनों में से कोई एक हो सकता है। अगर इन दोनों भी नहीं खेलते तो यहाँ से मोहम्मद हसनैन, मोहम्मद नवाज और नवाज के साथ यहाँ पे शादाब खान होने वाले हैं। सॉरी गाइस, यहाँ से मोहम्मद नवाज के साथ शाहनवाज दहनी होने वाले हैं और कोई तीसरा टीम में नहीं आने वाला है। जो कि आपने मैंने बताया कि आप यहाँ से देख सकते हैं कि 3 ऊपर के बल्लेबाज बाबर आजम, मोहम्मद रिजवान और फ़खर जमान, और हो सके तो इस मैच के लिए अगर ज़्यादा हम लोग सोचेंगे तो इख्तियार अहमद को भी हम इस मैच के लिए ऐड कर सकते हैं। अब बात करेंगे हम लोग जो कि हांगकांग के प्रोबेबल प्रोबेबल प्लेइंग इलेवन के बारे में। तो हांगकांग की तरफ से जो कि आपको मैं बता दूं, निजाकत, आपको चुपचाप से क्या करना है कि सबसे पहले यासीम मुर्तज़ा को पिक करना है। देखिए मैं जानता हूं कि यासीम मुर्तज़ा के बहुत ही ज़्यादा सिलेक्शन परसेंटेज कम होगा और इन्होंने पिछले मुकाबले में जो 9 रन बनाए थे इसलिए इनका सिलेक्शन परसेंटेज बहुत ही कम होगा और यही प्लेयर है जो आपको ग्रैंड लीग जितवा सकता है, आपको स्मॉल लीग में टॉप करवा सकता है, बहुत सारी चीज़ें में ये आपको बहुत ही ज़्यादा प्रॉफिट दिलवा सकता है। इसलिए आप इन पर ज़रूर ज़रूर रिस्क लें। ज़्यादातर आप कैप्टन वाइस कैप्टन देने की भी कोशिश करें और आपको यहाँ पे ज़्यादातर दिक्कत नहीं होगी क्योंकि आपको अगर ये 30 प्लस भी रन से स्कोर कर देते हैं और 1 से 2 विकेट निकाल देते हैं तो ये कैप्टन वाइस कैप्टन मतलब ड्रीम इलेवन के बन जाएंगे, मतलब ड्रीम टीम के कैप्टन वाइस कैप्टन बन जाएंगे। तो यहाँ से मैं यसीम मुर्तज़ा के साथ जाऊंगा। यसीम मुर्तज़ा के साथ साथ बाबर हयात, इस मैच के लिए निजाकत खान के साथ मैं नहीं जाऊंगा, बाबर हयात के साथ जाऊंगा। बाबर हयात के साथ साथ आपको मैं बता दूं, आपको लग रहा होगा कि किंचित शाह ने अच्छा बैटिंग किया तो मैं किंचित शाह के साथ चल जाऊंगा, तो ऐसा कुछ नहीं है। मैं किंचित शाह के साथ इस मैच के लिए नहीं जाने वाला। इस मैच के लिए मैं आजाज़ खान के साथ जाऊँगा क्योंकि देखिए पिछले मुकाबले में इन्होंने 14 रन बनाए, भले ही इन्होंने विकेटें ना निकाल पाए लेकिन विकेटें निकालने से मतलब नहीं होता। आप 14 रन बना के इन्होंने अच्छा परफॉर्मेंस अच्छे जगह से 14 रन बनाया और इनका जो कि बॉलिंग में एफर्ट था, बॉलिंग में एफर्ट बहुत ही लाजवाब था, इसलिए मतलब कि मतलब इन, इन्हें मैं पिक करना चाहता हूँ क्योंकि इंडिया के सामने विकेटें भी कितना ले पाते। यहाँ से स्कॉट मैंची स्कॉट मैकेंची, जेसन अली को मैं इस मैच के लिए नहीं पिक करूंगा। और साथ साथ यहाँ से हुरसन अरशद, हुरसन अरशद ये सब आपको मैं अब बॉलिंग की बात करूँ तो यहाँ से तीन लोगों को मैंने बता दिया, जो कि बाबर हयात ऊपर, जो कि यसीम मुर्तज़ा, बाबर हयात, एजाज़ खान, इन तीनों लोगों के साथ साथ आपको मैं बता दूं यहाँ से इस मैच के लिए हम लोग पिक करने वाले हैं, जो कि अगर बात रही पिक करने की तो आपको मैं बता दूं यहाँ से इस मैच के लिए एहसान खान को मैं पिक करूंगा। अगर एहसान खान को, ये तो कंफर्म है कि मैं एहसान खान को अपनी टीम में रखने वाला हूं। अगर ये ना खेलते हैं तो यहाँ से अपने ऊपर थोड़ा जाने की कोशिश करेंगे ऑलराउंडर्स में। तो ऑलराउंडर्स में यहाँ से मैं आपको बता दूँ एहसान खान, एहसान खान के साथ साथ यहाँ पे गंजाफर या फिर आयुष शुक्ला में से हम दोनों में से किसी एक को लेने वाले हैं, जो कि आपको मैं बता दूंगा। तो गाइज चलिए हम लोग ऐप पे चलते हैं, वहाँ पे टीम्स क्रिएट करते हैं। लेकिन उससे पहले अगर आपने टेलीग्राम चैनल ज्वाइन नहीं किया तो टेलीग्राम चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन में आप लोग जल्दी से जाइए, टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कीजिए, क्योंकि लिंक डिस्क्रिप्शन में बार बार नहीं मिलने वाला है मौका। आपको यहाँ पे ग्रैंड लीग और स्मॉल लीग दोनों की टीम्स दी जाती है, आप देख सकते हैं ग्रैंड लीग और स्मॉल लीग दोनों की टीम्स दी जाती है। दिन में 3 से 4 मैचेज कवर किए जाते हैं। टी टेन ये सब का ग्रैंड लीग और स्मॉल लीग दोनों की टीम्स मिलती है। बल्लेबाजी आपको ओपन करते हैं, इसमें बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल, मतलब कि मैं आपको बताऊँ इतना ज़्यादा लेस कंपटीशन मैंने आज तक किसी ऐप में देखा ही नहीं। आप देख सकते हैं कि जैसे ही हम लोग फैंटेसी ओपन करेंगे तो आप सबसे पहले तो आपको ऊपर कुछ ना कुछ रिवार्ड चलते नजर आएगा, जो कि आपको फोर्स गुरखा कुछ भी कुछ कुछ ना कुछ मिलते ही रहेगा, जो कि आप यहाँ पे विन कर सकते हैं। आपको सबसे पहले मैं मैच सेलेक्ट करके बताता हूँ। जैसे ही इस मैच को हम सेलेक्ट करेंगे आप देख सकते हैं सात बज के तीस मिनट का मैच है। यहाँ पे देखिए प्रिडिक्ट how many runs, मतलब 20 ओवर में पाकिस्तान और हांगकांग के बीच जो मैच होगा उसमें रन्स मतलब कि कितना लगेंगे, यहाँ पे प्रिडिक्ट कर सक करके एकदम दस रुपये के दस रुपये जीत सकते हैं, मतलब कि मतलब दस रुपये लगा के आप विन कर सकते हैं। आप देख सकते हैं पाँच सौ रुपये तक। और उसके बाद यहाँ से जीरो रुपये में पाँच हज़ार तक विन कर सकते हैं, फ्री रोल है। और उसके साथ साथ एक रुपये में यहाँ पे देख सकते हैं कि दस हज़ार जीत सकते हैं। बहुत सारे आपको यहाँ पे मिल जाएंगे विनिंग के चांसेज। बस आप इसके डिपॉजिट कीजिए, लिंक कमेंट बॉक्स में पिन किया हुआ है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, लेकिन कमेंट बॉक्स में आपको पिन किया हुआ होगा, सबसे टॉप पे होगा कमेंट, आप उसमें जाइए और इसमें ज्वाइन कीजिए। इसमें बहुत ही ज़्यादा हेल्प मिलने वाला है, इतना ज़्यादा लेंस कंपटीशन आप में। और जिस जितना रुपए मतलब कि आप एक रुपये से लेके एक लाख तक अगर आपके पास है तो उतना भी लगा सकते हैं, इसमें इतना कैपेसिटी है। कहने का मतलब कि इसमें इतना तक आप मतलब कि आपके पास कंटेस्ट का बहुत ही ज़्यादा भरमार है। अब बात करते हैं मैं किन्हें किन्हें पिक करके जाना चाहिए। तो मैंने आपको बताया कि मोहम्मद रिजवान, बाबर आजम, बाबर आजम के साथ साथ यहाँ से होने वाले हैं हमारे टीम में, जो कि फ़खर जमान, फ़खर जमान के साथ साथ उसके बाद हम लोग किन बाबर हयात को पिक करेंगे। बाबर हयात के साथ साथ यहाँ से होने वाले हैं शादाब खान, शादाब खान के साथ साथ एक यहाँ से एजाज़ खान हो सकते हैं। अगर एजाज़ खान होंगे तो एजाज़ खान को पिक करेंगे। यासीन मुर्तज़ा हमारे टीम में होने वाले हैं। अब बात करेंगे हम लोग बॉलिंग ऑप्शन में, तो बॉलिंग ऑप्शन में यहाँ से होने होंगे जो कि हंसने सॉरी गाइस, यहाँ से अगर हरीश रऊफ खेलेंगे तो हरीश रऊफ इस मैच के लिए मेरे टीम में होने वाले हैं, अगर नहीं खेलेंगे तो उन्हें मैं नहीं लेकर, लेकिन यहाँ से गंजाफर के साथ मैं जाने वाला और एहसान खान को हम लोग टीम में पिक करेंगे। और एक बैट एक और बैट्समैन सॉरी गाइस बॉलर को मैं यहाँ से एन शाह को इस मैच के लिए पिक करने वाला हूँ, जो कि आप देख सकते हैं ज़्यादातर मैं बैट्समैन बॉलर लेकर इसलिए जा रहा हूँ, लेकिन अगर ज़्यादा ज़रूरी पड़ी तो यहाँ से एहसान या फिर गंजाफर में से किसी एक को मैं हटाऊँगा। आप देख सकते हैं एहसान खान तो को तो नहीं हटा सकता, लेकिन यहाँ से गंजाफर को हटाऊँ और उसके बाद एक ऑलराउंडर्स में पिक कर सकता हूँ, जो कि आपको मैं बता दूँ बॉलर्स में एक किसी एक को पिक कर सकता हूँ। लेकिन यहाँ तक यहाँ तक मुझे नहीं लगता है कि ये परफॉर्मेंस कर पाएंगे, इसलिए थोड़ा सा ये है कि हम लोग इन्हें पिक करके जाना पसंद करेंगे, इसलिए हम लोग थोड़ा सा एक बॉलर्स के साथ भी जाना पसंद करते हैं। यहाँ से बात रही अगर इंदुनुआन, जो कि आप देख सकते हैं बैट्समैन मैंने चार पिक किए हैं पाकिस्तान की तरफ से, जो कि मिलाजुला के बहुत ही ज़्यादा परफेक्ट है। आप देख सकते हैं जो टीम हुआ है ये मिलाजुला के मैंने बताया है, लेकिन क्योंकि दोनों टीम बहुत ही ठीक है, मिलाजुला के यहाँ से हांगकांग भी बहुत अच्छा परफॉर्मेंस कर लेती है। यहाँ से वाइस कैप्टन वाइस कैप्टन की जहाँ तक बात रही तो इस मैच के लिए कैप्टन वाइस कैप्टन मेरे जो कि वाइस कैप्टन यसीन मुर्तज़ा होंगे, और कैप्टन की जहाँ तक बात रही तो कैप्टन इस मैच के लिए फ़खर जमान या फिर बाबर आजम को इस मैच के लिए दूंगा। लेकिन यहाँ तक मुझे ज़्यादातर चांसेस है कि मैं मोहम्मद रिजवान को ये कैप्टन वाइस कैप्टन दूंगा। फाइनल टीम नहीं है, लेकिन फाइनल टीम आपको टेलीग्राम चैनल पे मिलेगी, लिंक डिस्क्रिप्शन में है, जो कि टॉस होने के पाँच मिनट बाद आपको टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगी। लिंक डिस्क्रिप्शन में है, आप लोग मैंने आप लोगों को मैंने बताया कि टेलीग्राम चैनल का लिंक कहाँ पे है। और साथ ही साथ मैं आपको बता दूँ ये जो परफेक्ट टीम है आपको बहुत ही अच्छे तरीके से विन करवाया जाए करवाया जाएगा टेलीग्राम पे। तो जल्दी से आइए टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम। अगर इस वीडियो ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो इस वीडियो को तहे दिल से लाइक कीजिएगा, अगर आपको अच्छा ना लगा तो डिसलाइक का बटन भी नीचे है, डिसलाइक बटन भी दबा सकते हैं। और चैनल पर नया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन भी दबा दीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम। बल्लेबाजी ऐप में डिपॉजिट कीजिए, कमेंट बॉक्स में टॉप में कमेंट में लिंक होगा और वहीं से आप अच्छी खासी विनिंग कर सकते हैं बल्लेबाजी ऐप में कम पैसा लगाकर।